Good morning students, how are you? Fine? Okay, welcome to my online class. Open your GK notebook, book. Open your GLA book students. हम नहीं क्या आखा healthy food. Healthy food कौन सा आखते हैं? जो हमारी सिहत के लिए अच्छा आखते हैं. कौन कौन सा था है? जो हमारी सिहत के लिए अच्छा नहीं होता भोजन. जंक food, unhealthy को क्या बोलते हैं? जंक food भी बोलते हैं. एक्जामपल देखो, केक. फर्स्ट पिच्चर किसकी है? केक, टोफी, टोफी खाते हो ना? तो यह क्या है? unhealthy food. टोफी से क्या होते हैं? हमारे टीट स्क्राब होते हैं. ओके? तो हमने इनको क्या है? नहीं खाना. टोफी को कम से कम आपने खाना है. soft drink, soft drink भी जो है unhealthy food है. हमें इसको ज़्यादा पीना नहीं चाहिए. bread, ice cream, ice cream खाते हो आप, बहुत खाते हो न ice cream. इसको भी कम खाना चाहिए ice cream. यह भी क्या है? unhealthy food. इससे हैं हमारे टीट भी खराब होते है, ice cream से भी. चौमिन, चौमिन क्या है? unhealthy. next, burger, samosa. यह क्या है हमारे unhealthy food? जो आपको देखो pictures दी हुई है. आपको इनको ध्यान से देखना है इन pictures को और ध्यान में रखना है कि यह कौन से picture क्या है? और यह unhealthy food है. burger, samosa, chocolate. चौकलिट से क्या होते हैं? टीट स्क्राब होते हैं हमारे. तो इसे हमीं avoid करना चाहिए. noodles, pastry. पेस्ट्री. पेस्ट्री खाते हो ना अब? बर्डे होते हैं जब खाते हो पेस्ट्री. पीजा. तुझी क्या हमारे सारे unhealthy food? जाम से देखिए unhealthy food क्यों से होते हैं? cake, toffee, soft drink, bread, ice cream, chomin, burger, samosa, chocolate, noodles, pastry, pizza. ये हमारे हैं बेटा unhealthy food जो हमें avoid करना चाहिए. जिसको हम junk food भी बोलते हैं. ये हमारी सिहत के लिए अच्छे नहीं होते हैं. जो healthy food होते हैं. कौन-कौन सा healthy food था? हमने किया था देखो. healthy food कौन से हैं? vegetable, milk, fruits. हमें ज्यादा से ज्यादा क्या खाने चाहिए? healthy foods खाने चाहिए. जैसे salad, रोटी चपाती, biscuit. और जो unhealthy food होते हैं, हमें इनको avoid करना चाहिए. अब आपको समझ में आगया unhealthy food कौन से होते हैं? और healthy food कौन से होते हैं? आपको इनको ध्याद में रखना है. healthy food कौन सा होते हैं? जो हमारी सिहत के लिए अच्छे होते हैं, वो healthy food होते हैं. और जो हमारी सिहत के लिए अच्छे नहीं होते हैं, उनको हम unhealthy food कहेंगे. ओके? thank you